दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ बी सिक्स ट्वेल्व एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो बी सिक्स ट्वेल्व एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस, सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, आपको प्ले स्टोर के अंदर जाना है और बी सिक्स ट्वेल्व एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। मैंने इस एप्लीकेशन को ऑलरेडी अपने फ़ोन में डाउनलोड करके रखा हुआ, आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करने के बाद इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में ओपन कर लेना है। तो जैसे ही आप अपने फ़ोन में बी सिक्स ट्वेल्व एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद एप्लीकेशन थोड़ा सा लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद एप्लीकेशन जो है आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी। तो सबसे पहले क्या होगा कि हमारे सामने इस तरह से जो है कैमरा ओपन हो जाएगा। अब मैं आपको बता देता हूँ कि बी सिक्स ट्वेल्व एप्लीकेशन है क्या। तो बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है एक कैमरा एप्लीकेशन, एक ब्यूटी कैमरा एप्लीकेशन है, जिसके अंदर आपको एक ब्यूटी कैमरा मिल जाता है। साथ ही साथ इसके अंदर आपको जो उसके अंदर बहुत सारे फिल्टर्स वगैरह यूज़ करने के मिल, यूज़ करने के लिए मिल जाएंगे। साथ ही साथ इसके, इसके अंदर आपको जो है बहुत सारे इफेक्ट मिल जाएंगे और फोटो एडिट करने का जो ऑप्शन है वो भी इसके अंदर आपको जो है मिल जाएगा। तो गाइज़, इसके अंदर आप कैसे यूज़ करेंगे कैमरा को, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप फोटो कैप्चर करना चाहते हो तो यहाँ पर आप नॉर्मल पे क्लिक कीजिए और वीडियो पे क्लिक करना है तो वीडियो पे क्लिक कीजिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं पहले फोटो कैप्चर करूँगा। फोटो कैप्चर करेंगे, अगर आपको कोई फिल्टर सेट करना है तो यहाँ पर आपको फिल्टर वाला ऑप्शन मिलेगा। इसके अंदर बहुत सारे अलग अलग से फिल्टर मिल जाएंगे। जो भी आपको फिल्टर लेना है यहाँ से आप जो है ले सकते हो, ठीक है ना। आप जो भी फिल्टर चूज़ करना चाहते हो यहाँ से आप कर सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पर फिल्टर में भी बहुत सारी अलग अलग कैटेगरी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। जिस भी तरीके का आपको जो है फिल्टर लेना वो यहाँ से आप जो है फिल्टर को सेलेक्ट कर पाएंगे। बहुत सारे यूनिक से अलग अलग फिल्टर्स यहाँ पर आप लेंगे तो आपको मिल जाएंगे। कुछ फिल्टर्स आपको वीआईपी में भी मिलेंगे और कुछ फ्री में भी मिलेंगे, ठीक है ना। जैसा भी फिल्टर आपको चूज़ करना है वो फ्री वाले यूज़ कर पाएंगे। वीआईपी लेना है तो आपको जो प्रो वर्जन लेने के बाद आप जो है वीआईपी फीचर भी आप जो यूज़ कर पाएंगे, जो इसके जो प्रीमियम रहेंगे वो भी आप जो है यूज़ कर पाएंगे, ठीक है ना। तो ये चीज़ आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर क्या होगा कि दूसरा चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। इसके अंदर क्या होगा कि इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे, जैसे मैं इसे यहाँ से क्लोज करता हूँ, क्लोज करने के बाद ब्यूटी अगर आपको ऐड करनी है तो ब्यूटी के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है ब्यूटी भी आप सेट कर सकते हो। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे अलग अलग आपको ब्रश वगैरह मिल मिल जाएंगे, लिप कलर है, आइज़ कलर है, ये अलग अलग चीज़ यहाँ पर आपको ब्यूटी भी देखने को मिल जाएंगे। एडवांस के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर और भी एडवांस फीचर इसके अंदर आपको जो है मिल जाते हैं, ठीक है ना। तो ये ब्यूटी भी इसके अंदर लगा सकते हो। उसके बाद इफेक्ट कोई ऐड करना है तो इफेक्ट लगा के भी आप जो फोटो को कैप्चर कर पाएंगे, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर कोई भी इफेक्ट इसके अंदर आपको ऐड करना है तो इफेक्ट ऐड कीजिए, उसके बाद यहाँ पर इफेक्ट ऐड हो जाएगा और यहाँ पर जैसे ही फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे फोटो यहाँ पर क्लिक हो जाएगी, आपकी फोटो जो है कैप्चर हो जाएगी। उसके बाद इसे डाउनलोड करना है तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये गैलरी में जो है सेव हो जाएगी, ठीक है ना। उसके बाद कोई वीडियो रिकॉर्ड करना है तो इसके ऊपर क्लिक करके आप वीडियो को भी रिकॉर्ड कर सकते हो। वीडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक किया, उसके बाद यहाँ से अगर आप कोई म्यूजिक ऐड करना चाहते हो तो इसके ऊपर क्लिक करके आप जो भी म्यूजिक ऐड करना चाहते हो यहाँ से कर सकते हो। उसके ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ से जो है स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से म्यूजिक जो ऐड हो जाएगा।
उसके बाद एक तो यहाँ पर रेशियो आप सेलेक्ट कर लीजिए, ड्यूरेशन आप सेलेक्ट कर लीजिए, फ्लैश है, टाइमर है, ये सेट आप करना चाहते हो तो कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप जूम आउट जूम इन करना तो वो भी कर सकते हो। इफेक्ट मैंने आपको बता दिया, सेम इसी तरह से आप इफेक्ट लगा सकते हो। अगर आपको रिकॉर्ड करना है वीडियो तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है वीडियो स्टार्ट हो जाएगा, रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। इस तरह से जो भी आप रिकॉर्डिंग करना चाहते हो इस तरह से आप जो है कर पाएंगे, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर का क्या होगा कि वीडियो आपका रिकॉर्ड हो जाएगा। उसके बाद इसे पॉज करना तो पॉज कर लीजिए, फिर से रिकॉर्ड करना है फिर से स्टार्ट कर लीजिए और उसके फिर से पॉज करना है। इस तरह से ये लाइन कंप्लीट करके यहाँ पर आप जो कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हो बीच में कि वीडियो कंप्लीट हो चुका तो इस एरो पर क्लिक कीजिए और उसके बाद वीडियो इस तरह से यहाँ पर आ जाएगा। देख तो यहाँ पर वीडियो हमारा जो है रिकॉर्ड हो चुका है, ठीक है ना। अब इसे अगर आपको सेव करना है तो यहाँ पर आप डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे और ये आपकी गैलरी के अंदर जो है सेव हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर इसे जो यहाँ से हम बैक करेंगे। बैक करने के बाद अगर आप किसी फोटो को एडिट करना चाहते हो तो वो भी आपको फीचर मिलेगा। अगर आप यहाँ से क्लिक करके एडिट करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। और अपनी गैलरी से कोई फोटो लेना चाहते हो तो गैलरी के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद गैलरी का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ से भी जो भी आप फोटो लेना चाहते हो वो भी यहाँ से आप जो ले सकते हो, ठीक है ना। वीडियो को एडिट करना वीडियो भी ले सकते हो, फोटो एडिट करना फोटो भी आप जो ले सकते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल इस वीडियो को लेते हैं तो वीडियो लेने के बाद भी यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएंगे, ट्रिम करना है ट्रिम कर सकते हो, फिल्टर, रीशेप जो भी करना है यहाँ से आप जो कर पाएंगे, ठीक है ना। ये भी फीचर इसके अंदर आपको जो है मिल जाते हैं। तो बहुत सारे इसके अंदर फीचर है, मैं एग्जांपल के लिए आपको बता रहा हूँ। फटाफट आप इसे यूज़ करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर आपको मिलेंगे जो कि गाइस आप अपने खुद से यहाँ पर जो है यूज़ कर पाएंगे। एआई सिस्टम भी इसके अंदर आपको जो है मिल जाता है, ठीक है। नीचे के साइड में अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल देखने को मिलेगी और यहाँ पर एआई फिल्टर के ऊपर क्लिक करेंगे, एआई सिस्टम के ऊपर, तो एआई सिस्टम भी यहाँ पर आपको जो है मिल जाता है। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में B612 application को यूज़ कर सकते हैं।